औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम dear students, how are you? Hope you are all fine. Today the date is twentieth January 2021, class 3, subject English, topic autobiography of a mirror. आज का हमारा टॉपिक है ऑटोबायोग्राफी ऑफ अ मिरर। आज हम वर्कबुक से ऑटोबायोग्राफी ऑफ अ मिरर की एक्सरसाइज को सॉल्व आउट करेंगे। Chapter number 3, video number 5। आइए स्टार्ट करते हैं। सब बच्चे अपनी वर्कबुक ओपन करेंगे। The autobiography of a mirror की एक्सरसाइज पेज रेडी करेंगे। डेट एंड डे मेंशन करेंगे। सब बच्चे एक्सरसाइज की को बहुत गौर से देखेंगे और मेरे साथ साथ सॉल्व करेंगे। आइए स्टार्ट करते हैं। The autobiography of a mirror, एक शीशे की हालात ज़िंदगी या सवाने उम्री। Rewrite these by changing noun into pronouns. आपने इन सेंटेंस को दोबारा लिखना है नाउन्स को प्रोनाउंस में चेंज करते हुए। नाउन वो प्रोनाउन वो होता है जो नाउन को प्रोनाउंस करता है। प्रोनाउन कहते हैं इसमें ज़मीर को। और हमने इसको चेंज कैसे करना है नाउन को? नाउन कहते हैं किसी नेमिंग वर्ड को, जैसे किसी चीज़ का नाम, किसी जगह का नाम, किसी शख्स का नाम। और प्रोनाउन कहते हैं he, she, it, they, them. ठीक है, अब हमने इन सेंटेंस को में नाउन को प्रोनाउंस में चेंज करना है और रीराइट करना है, यानी दोबारा लिखना है। आइए स्टार्ट करते हैं। Kamran is absent today, Kamran is ill. अब हम इसको चेंज करेंगे। Kamran is absent, he is ill. Kamran की जगह पर ही आएगा। नंबर 2 में देखें, call the girls here, the girls have played enough. इस सेंटेंस में नाउन को ऑलरेडी प्रोनाउंस में चेंज किया हुआ है, तो हम इसको सेम वैसे ही लिखेंगे। Call the girls here, they have played enough. इस सेंटेंस में हमने कोई चेंजिंग नहीं की क्योंकि क्वेश्चन में ही इसको चेंज किया गया है। नंबर 3 में देखें, we meet Maham today, Maham is a teacher. आइए इसको चेंज करते हैं। We meet Maham, she is a teacher.
Nida and Rida are sisters. Nida and Rida are very nice. आइए इसको चेंज करते हैं। Nida and Rida are sisters. They are very nice. Next में देखें। Read the sentences about Moni and her pup. Underline the pronouns use in the sentences. आपने इन सेंटेंसेस को बहुत अच्छे तरीके से रीड करना है। ये सेंटेंसेस मोनी और हर उसके पप के बारे में हैं और आपने जो इस सेंटेंसेस के अंदर प्रोनाउन दिए गए हैं उनको अंडरलाइन करना है। आइए देखते हैं प्रोनाउन कौन कौन से हैं। Moni played with him. He is her dog Tommy. अब इसमें कौन कौन से प्रोनाउन हैं? ही, हर। नंबर टू में देखें। He is a black and white dog. अब इस सेंटेंस में प्रोनाउन क्या है? ही। तो आप ही को अंडरलाइन करेंगे। नेक्स्ट में देखें। Number three, they were playing with a ball. अब इस सेंटेंस में प्रोनाउन क्या है? दे। सब बच्चे दे को अंडरलाइन करेंगे। नंबर फोर में देखें। Moni threw it to Tommy. अब इस सेंटेंस में प्रोनाउन क्या है? इट. सब बच्चे इट को अंडरलाइन करेंगे। नंबर फाइव में देखें। He brought it back. इस सेंटेंस में प्रोनाउन क्या है? ही। सब बच्चे ही को अंडरलाइन करेंगे। नंबर सिक्स में देखें। Then Moni's dad called them in. अब इस सेंटेंस में प्रोनाउन क्या है? देम। सब बच्चे देम को अंडरलाइन करेंगे। नंबर सेवन में देखें। He told Moni to do her homework. अब इसमें दो प्रोनाउंस हैं, कौन कौन से हैं? ही, हर, दोनों को अंडरलाइन करेंगे। अब नेक्स्ट में देखें। Fill in the blanks with the correct pronouns. यहाँ पर दो ऑप्शन दी गई हैं, दोनों में प्रोनाउंस लिखे गए हैं। आपने सही प्रोनाउन यहाँ पर लिखना है और ब्लैंक को कंप्लीट करना है। नंबर वन में देखें, नंबर वन उन्होंने सॉल्व की हुई है। नंबर वन में देखें, Naila brought them for her father. दो ऑप्शन कौन कौन सी थी? दे और देम। अब नंबर टू में देखें, नंबर टू में आपने खुद से सॉल्व करना है।
We visited dash yesterday. अब इसमें बेस्ट प्रोनाउन क्या है? हर, शी। तो इसका सही प्रोनाउन है हर। नंबर थ्री में देखें, we sent dash a post card. तो इसकी ऑप्शन कौन कौन सी हैं? ही, हिम। तो इसकी, इसका सही आंसर है हिम। सही प्रोनाउन लगाएंगे हिम और सेंटेंस को कंप्लीट करेंगे। नंबर फोर में देखें, I saw dash at school. तो इसका सही आंसर है हर, शी। तो आप यहाँ पर लिखेंगे हर। दो ऑप्शन थी, हर, शी। तो आप हर लिखेंगे यहाँ पर और सेंटेंस को कंप्लीट करेंगे। I saw her at school. ये थी आपकी fill in the blanks. Number five में देखें, Dad shouted at dash. I, me. तो इसकी सही प्रोनाउन है मी। नंबर सिक्स में देखें, द पुलिस स्टॉप्ड डैश। इसकी ऑप्शन देखें, ही, हिम। तो इसका सही आंसर है हिम। नंबर सेवन में देखें, द डॉग फॉलोड डैश। इसकी ऑप्शंस देखें, देम, दे। तो इसका सही आंसर है देम। नंबर एट में देखें, the coach thanked us for helping him. तो इसका सही आंसर है अस। तो इसकी ऑप्शन कौन कौन सी थी? अस, वी। ये थी आपकी ब्लैंक्स। आपने इनको बहुत अच्छे तरीके से फिल करना है बेस्ट प्रोनाउन लगाकर। नेक्स्ट में देखें, अब आपकी डायरी है लर्न क्लास वर्क। आपने एक्सरसाइज को बहुत अच्छे तरीके से सॉल्व करना है और इसको बहुत अच्छे तरीके से लर्न भी करना है। टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़।